नमस्कार किसान साथियों साथियों आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल RPATEL में। चैनल पर पहले बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सोयाबीन की पैदावार को आप कैसे बढ़ा सकते हो। साथियों, आप आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा खाद जो कि आपकी सोयाबीन की ग्रोथ को काफ़ी तेज़ी से बढ़ाएगा और फसल उत्पादन में भी आपकी वृद्धि हो सकती है। साथियों, तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। साथियों, जो किसान सोयाबीन की फसल बोने से पहले खेत की अच्छी तरह से तैयारी नहीं कर पाए हैं, कारणवश वो खेत की अच्छे से जुताई नहीं कर पाए हैं, उसमें उसमें सुपर नहीं फेंक पाए हैं या गोबरी खाद नहीं डाल पाए हैं, उन किसान साथियों के लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है अपनी सोयाबीन की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए और पैदावार में इम्प्रूव करने के लिए। तो, तो साथियों, वीडियो में बने रहेगा अंत तक और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। साथियों, जैसे कि आप सभी को पता है, सोयाबीन एक तेल वाली फसल होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसा खाद जो कि सोयाबीन की बढ़त और पैदावार के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है, जिसका नाम है सल्फ़र। दोस्तों, सल्फ़र खाद आपको कब डालना चाहिए ये भी वीडियो में मैं आगे बताऊंगा, लेकिन आपको कौन सा सल्फ़र डालना है ये मैं पहले आपको बता देता हूँ। आपको दानेदार सल्फ़र अपनी सोयाबीन की खेती में ज़रूर उपयोग करना चाहिए और ये उपयोग कब करना चाहिए, सोयाबीन की 15 से 20 दिन की बुआई हो जाए और इक्के दुक्के फूल दिखने लगे तब तक आप इसका प्रयोग अपने खेत में कर सकते हो। साथियों, इसका बेस्ट रिजल्ट है कि ये पैदावार में भी सोयाबीन की पैदावार बढ़ा देता है और ग्रोथ में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ ला सकता है। आप देख सकते हो, हमने भी सल्फ़र दी है, अभी थोड़े दिन पहले दी है हमने, 15 दिन पहले इक्के दुक्के अब फूल दिखने लग गए हैं। अब देख सकते हो आप हमारे सोयाबीन की कंडीशन कितनी ज़ोरदार लगी। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।